हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे array की, जो हमने लास्ट लेक्चर में अपने जो प्रोग्राम बनाया था आपको कि array में जो नंबर स्टोर है उनका एवरेज निकालना और उनका डेविएशन निकालना उस एवरेज से। <clears throat> अब इसी प्रोग्राम को हम लोग दूसरे ढंग से कर सकते हैं, जिसमें हम वहाँ पे तो हमने क्या किया था कि array के जो एलिमेंट्स हैं उसको ड्यूरिंग द प्रोग्राम एग्जीक्यूशन हम लोगों ने array के एलिमेंट्स को एंटर कराया था स्कैन एफ यूज़ करके। लेकिन अगर मान लीजिए array के जो नंबर हैं, array के जो एलिमेंट हैं, उनको अगर हमको इनिशियली असाइन करना है तो फिर क्या करना होगा कि आपको array को एक External Array बनाना होगा। तो वो प्रोग्राम फिर कैसे बनेगा उसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए इस प्रोग्राम को हम लिखना शुरू करेंगे तो सबसे पहले हमने कमेंट लाइन में लिख दिया कि calculate the average of n number, calculate the average of n numbers, then compute the deviation of, then compute the deviation of each number about the average, about the average. पहले हमें सारे नंबरों का एवरेज निकालना है और फिर हर नंबर का एवरेज से कितना डेविएशन है वो शो करना है। अब इसमें हम क्या करेंगे, देखिए हमने प्रोग्राम शुरू किया तो कमेंट लाइन लिख दिया हमने, फिर हमने कहा इंक्लूड और S T D I O dot H, ये हमने हेडर फाइल इंक्लूड कर ली। यहाँ पे हमने डिक्लेयर किया इंटीजर एन इक्वल टू फाइव, ठीक। फिर यहाँ पे हम array डिक्लेयर करेंगे, तो चूंकि array की वैल्यू हमको यहीं पे देनी है तो array का नाम हो गया लिस्ट। ये हमने वैल्यू असाइन की array एलिमेंट्स को three comma minus two comma twelve comma four point four और थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे जहाँ पे हमने array डिक्लेयर की है उसके साथ ही हमने इसको वैल्यू असाइन कर दी है। अब आप पिछले प्रोग्राम, पिछले वीडियो लेक्चर में जो प्रोग्राम बताया है इसी इसी प्रॉब्लम का, उस प्रोग्राम से इससे कंपेयर कीजिए तो आप ये देखिए कि यहाँ पे array को मेन प्रोग्राम के पहले ही यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया है, ठीक। एक तो डिफरेंस ये है, अभी हम आपको प्रोग्राम लिख देते हैं उसके बाद फिर डिफरेंस बताते हैं कि क्या फ़र्क पड़ेगा। अब यहाँ मान लीजिए हमने कहा इंटीजर, हमने ले लिया काउंट, ठीक है। यहाँ पे हमने वेरिएबल लिया फ्लोट, एक वेरिएबल ले लिया एवरेज, ठीक है, एक ले लिया हमने डेविएशन के लिए डी और सम के लिए सम, और जो सम को लिया हमने इनिशियली ज़ीरो कर दिया ताकि उसमें कोई गार्बेज वैल्यू ना अवेलेबल हो, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, calculate and display the average. सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमने यहाँ लिखा calculate and display the average, ठीक। इसके लिए हम क्या करते हैं, हमने फॉर का लूप चलाया, कहाँ से, काउंट इक्वल टू ज़ीरो से, फिर count is less than N तक, count is less than N तक, फिर हो गया आपका प्लस प्लस काउंट। अब ये आ जाएगा आपका sum equal to list count, ठीक है। अब इसमें क्या हो जाएगा कि एरे के जो भी एलिमेंट्स हैं, this plus this plus this plus, इनका सम जो है सम में आ जाएगा। और जब ये सम में आ जाए तो एवरेज कैलकुलेट करेंगे तो हम लोग लिख देंगे average equal to sum divided by N. ये एवरेज आ गया। अब इसको फिर हम डिस्प्ले कर देंगे, तो हम यहाँ पे लिखते हैं print F, print F slash N, the average is, the average is percentage five point two F slash N slash N, ये हमने दो लाइन नीचे जाने के लिए लिख कर दिया। फिर हमने यहाँ लिखा एवरेज। इससे क्या होगा कि एवरेज डिस्प्ले हो जाएगा। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि calculate and display the deviations about the average. अब हमको क्या करना है, यहाँ हमने लिखा calculate and display the deviation about the average, about the average. हर नंबर का जो है एवरेज से डेविएशन कितना है वो हमको डिस्प्ले करना है। तो हमने लिखा for count equal to zero count is less than n और प्लस प्लस काउंट, ये लिख दिया हमने। अब इस फॉर की बॉडी में हमने यहाँ पे लिखा कि d is equal to कितना हो जाएगा, डेविएशन इज इक्वल टू हो गया लिस्ट काउंट मतलब array का एलिमेंट माइनस d, या d नहीं माइनस एवरेज, एवरेज से डेविएशन निकालना है ना आपको, ये माइनस एवरेज, और इसको आप डिस्प्ले कर दीजिए। तो हमने लिखा print f I equal to percentage d x equal to five point two F और d, d इक्वल टू आ जाएगा आपका d equal to percentage of five point two F slash N, ये हो गया। अब यहाँ क्या क्या डिस्प्ले होना है, तो आई की जगह होना है काउंट प्लस वन, तो हमने लिख दिया काउंट प्लस वन। उसके बाद array का एलिमेंट डिस्प्ले होना है, तो हमने लिख दिया लिस्ट काउंट, और फिर हमने लिख दिया डी। तो इससे क्या होगा कि ये और फॉर की बॉडी हमने यहाँ पे क्लोज कर दी और यहाँ पे मेन फंक्शन बंद कर दिया। अब देखिए इसमें क्या होगा कि प्रोग्राम के इस वर्जन में, या ये जो प्रोग्राम हमने आज दोबारा बनाया दूसरे तरीके से सेम प्रॉब्लम का, इसमें क्या है कि पहले इसमें दो तीन चीज़ें आपको ध्यान देने वाली है। वो ये है कि पहली चीज़ तो ये ध्यान रखिएगा कि no input data is required. Input data हमको कीबोर्ड से एंट्री नहीं करना है during the program execution, input data की ज़रूरत नहीं है। दूसरा क्या है, execution of this program will generate the following output. तो जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो प्रोग्राम का जो आउटपुट आएगा वो देखिए इस तरह आएगा। मैं इसीलिए इसलिए मैं लिख दे रहा हूँ the average is, the average is four point one eight ये आ जाएगा। और ये इसका जो आउटपुट है इस लूप का, वो ऐसे आपका I equal to one two three four five करके सारी वैल्यू मैं यहाँ लिख देता हूँ। आई इक्वल टू आ जाएगा वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर five. I equal to one आएगा तो x इक्वल टू कितना आएगा, थ्री पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, और d उसके लिए आ जाएगा, d इक्वल टू आ जाएगा माइनस का वन पॉइंट वन एट, ठीक। फिर i इक्वल टू टू के लिए आएगा minus two point zero zero और d की वैल्यू आ जाएगी माइनस का सिक्स पॉइंट वन एट। उसके बाद x की वैल्यू है ट्वेल्व, ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, d की वैल्यू आ जाएगी आपकी सेवन पॉइंट एट टू। फिर i इक्वल टू फोर के लिए x इक्वल टू आ जाएगा फोर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो और d आपका आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू टू, और i इक्वल टू फाइव के लिए x आएगा थ्री पॉइंट फाइव ज़ीरो और d की वैल्यू आ जाएगी माइनस का ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट, माइनस का ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट। तो ये आ जाएगा आउटपुट, ये आएगा और ये लाइन आएगी आउटपुट में, आउटपुट, ठीक है। तो इस तरह से भी आप एरे को इनिशियलाइज करके आप प्रोग्राम बना सकते हैं। इसमें जो ध्यान रखने वाली चीज़ है वो ये देखिए कि when we assign the given numbers to the array within the array definition, हमें क्या करना पड़ेगा कि move the definition of the array outside of the main portion of the program. यानी अगर आपको एरे को इनिशियलाइज करना है तो देखिए यहाँ पे जैसे हमने एरे का जो डेफिनेशन है वो प्रोग्राम के मेन से आपको बाहर लाना पड़ेगा, ठीक। तो जब बाहर आप लाओगे तो क्या हो जाएगा, जो एरे है आपकी वो External Array बन जाएगी। यही चीज़ आपको बताना था, ठीक। इसके अलावा क्या होता है कि we will also remove the explicit size specification. देखिए यहाँ पे कोई साइज स्पेसिफिकेशन नहीं दिया है from the definition, since the number of initial values will now determine the array size. तो साइज स्पेसिफिकेशन देने की इसलिए ज़रूरत नहीं कि नंबर ऑफ इनिशियल वैल्यू आप जितनी दे रहे हैं, ये एक दो तीन चार पाँच, तो अपने आप ही ये बाय डिफ़ॉल्ट ये समझ में आ जाएगा कि एरे, एरे में पाँच एलिमेंट है या एरे का साइज फाइव है। तो इस तरह से External Array डिफाइन करके भी आप इस प्रोग्राम को बना सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट्स या कंफ्यूजन, अच्छा आपसे रिक्वेस्ट है कि इस, इस वीडियो से पहले, इसके जस्ट पहले वाली वीडियो जिसमें यही प्रोग्राम दूसरे मेथड से बनाया गया है, पहले आप उसको स्टडी कर लीजिएगा, फिर इसको देखिएगा, तो आपको दोनों में डिफरेंस समझ में आएगा, ठीक। अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। और ये आपसे फिर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इसके पहले वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसके बाद ये लेक्चर अटेंड करिएगा। अदरवाइज़ इसके पहले वाला आप नहीं करेंगे तो दोनों प्रोग्राम में क्या डिफरेंस है वो आप कंपेयर नहीं कर पाएंगे। Thank you.